हाई, विन्ट समय इत मस्ट भी मैस भायमिये, विल्कम अगी इंट वर्ल्ड उफ मैस भायमिये, इधर आप इसे यूटूब पे देख रहे होगे, या एप पे देख रहे होगे, अगर आप पे नहीं देख रहे हो, आप इस साइट पे जाएए, एप को डाउनलोड कर लो, या आप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से डाउनलोड कर लिजे, आप पे आईए, उसमें बहुत कुछ और भी अप्लोड होंगे, अलांग विद यूटूब, यूटूब में होता है कि डिस्ट्रैक्शन बहुत जदा होता है, आपके सामने नोटिफिशन दिखते हैं, सेजेशन दिखते हैं, यहाँ आपके पास अनली पर हाई होगी, आप आप को डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और हम लोग चलते हैं इस कोश्चन की तरफ, तो मैं आप से चाहता हूँ कि यह जो सिमकाट का जो कोश्चन है, मैं ऐसे two method से solve करूँगा, one is a basic method and one is the observation method, basic method would take a minute or two, observation would take 30 second to 40 second, तो अब दोनों बने रहे हैं, last में बताऊँगा क्यों observation method है क्या, तो चलिए स्टार्ट करते हैं question को, in this question it is said ABC is an equator triangle, meet points है, बहुस अगर यह meet points है, तो meet points की कुछ प्रोपर्टीज होती है, इक लिटर triangle में, अगर सारे angle 60 होते हैं, तो line parallel होता है, that is BPT, मैं बहुस सकता हूँ, यहाँ भी 60 होगा, यहाँ भी 60 होगा, और मैं इस से बहुस सकता हूँ, कि अगर parallel line है, तो जितने भी angles बन रहे हैं, 60 होगी, अगर इस side को मैं X मानूँ, तो यह भी X होगा, यह भी X होग मुझे निकालना क्या है, मैं यहाँ join कर दूँ, तो मुझे को एक बात तो proper दिख रही है, कि curator triangle का area, जो numerator में आएगा, वो होता है, root 3 by 4, 2X square, because 2X is the side, तो यहाँ से जो दिखेगा, यह दिखेगा, यह दिखेगा, root 3 by 4, 4X square, so this one is cancelled out, so numerator में जो आपका होगा, वो होगा, निकालना है, and मुझे numerator के लिए इसका area चाहिए, इसका area निकालने के लिए, can we find the area of this triangle, हाँ, यह भी तो equator triangle है, इस triangle की area, that one is cancelled out, cdf का area, से मैं अगर इस sector को minus कर दूँ, तो मुझे required area मिल जाएगा, this one is equator triangle, root 3 by 4, 2X square, तो आपकी equator triangle की area होगा, sector निकालने के लिए, मुझे arc में काम करना होगा, तो this one is a complete portion, angle कितना है, 60 degree, side कितनी है, that is radius कितना है, X, तो इस complete arc का area होगा, theta upon 360 by X square, यही इस complete arc का होगा, जिसमें मुझे को इसको subtract करना है, so we can say, यह दोनों equal area होगा, minus root 3 by 4, X square, the area of CDF minus sector को अगर मैं subtract करूँगा, तो मेरे पास जो मिलेगा, यह दोनों plus sign में आ जाएंगे, root 3 by 4, X square, plus root 3 by 4, X square, minus pi X square, divide by 6, and total मुझे को इस से divide करना होगा, root 3 by X square, तो यह X square तो cancel out होगा, यहाँ जो दिखेगा, root 3 by 4, minus pi by 6 दिखेगा, यहाँ दिखेगा, root 3, तो आप इसको बोच सकते हो, LCM अगर होगा, तो यहाँ 6 होगा, यह हो जागा, 3 root 3 minus pi, and नीचे root 3, तो answer इसका हो जागा, 3 root 3 minus pi upon 6 root 3, हमने किया किया, we have found the area of the bigger triangle, root 3 by 4, 2X square, जो कि आपका denominator होना था, इस पार्ट का area निकालने के लिए हमने ट्रेंगर के area से sector के area को subtract कर दिया, and the area of sectors हम निकालते कैसे है, area of sector निकालना भी बहुत easy है, आप इस पूरे पार्ट का area निकालो, और उस पार्ट से एक्लिटर ट्रेंगर को subtract कर दो, आपका answer आ जाएगा, तो चलिए अब चलते हैं, method 2 के तरफ, observation के तरफ, से town होगा, यह तो आपको पता है, because मैं फिस repeat करता हूँ, हरे triangle का area, in any of the triangle, यह quarter triangle बहुत अची बात है, 0.25 होता है, 1 4th होता है, अगर midpoint निकालते है, तो answer 0.25 से कम होगा, और मैं उसको कुछ value पता है, root 3 is 1.7, यह मुझे पता है, pi is equal to 3.1, यह मुझे पता है, अब यहाँ denominator में, अगर मैं option number A को देखूँ, मैं अगर divide करूँ, तो यह देखेगा, 1 minus pi upon 3 root 3, option B को देखूँ, तो यह देखेगा, 1 by 2, 6 root 3 divided होगा, minus pi upon 6 root 3, option number 3 को देखूँ, तो यह होगा, 2 by 3, minus, अगर आप divide करो, pi upon 6 root 3, option number D को देखे, तो यह हो जाएगा, 4 by 3 minus pi upon 3 root 3, यह तो हमें पता है, and हमें निकालना क्या है, pi by 3 root 3, अगर आप pi by 3 root 3 पे काम करते हो, pi is nothing but 3.1, और यह जो आपका होगा, 5 point something चलेगा, तो यह अगर मैं यहाँ से point, cancel out करते हो, यह 0.6 के करीब आएगा, यह मुझे पता है, 3.1, and pi upon 6 root 3, वो 0.3 के करीब आएगा, तो approximation से मैंने निकाल दिया, pi by 3.6 के करीब आता है, तो if we subtract 1 minus pi by 3.6, तो यह value approximately 0.4 के करीब आती है, मुझे 0.25 से कम चाहिए, यह answer नहीं है, यह देखो आपका 0.66 है, 0.66 से 0.3, अगर आप subtract करोगे, तो 0.36 आता है, 0.25 से कम नहीं है, यह भी नहीं है, 4 by 3 is 1.33, और pi by 3 is 0.6, यह 0.7 के करीब आता है, यह भी answer नहीं है, तो answer जो मेरा होगा, अगर मैं half से 0.3, यह जो आपका आ रहा है, subtract करोओ, मतलब 0.5 से 0.3 subtract करोओ, तो यह near about 0.2 होगा, और यह answer होगा, यह आप observation से भी निकाल सकते थे, there is no need to do any calculation, यह visible है, कि यह नहीं होशकता है, यह आपका काफी बढ़ा है, यह नहीं होशकता है, यह नहीं होशकता है, यह answer है, otherwise best तरीका हमने उपर देखा है, पूरा तरीका निकाल दे, option solve कर दे, तो आप जमेट्टी में या किसी और questions में, if you need to find the issue, आप यह भी try कर सकते हो, बट, best is concept, आप concept लगा के solve कीजिए, आपका answer बहुत ही ली जाएगा, so I hope it is okay, आगे की question कले भी आप बने रही है, अगर आपने app download नहीं किया, तो app download कर लो, आप इस site से जाके, and अपना best दो, उस पर हम लोग बहुत कुछ लेके आएंगे, God bless you, happy learning, and bye-bye.